लोग छोटे छोटे फायदों के लिए बहुत बड़े बड़े कुर्बानियां दे जाते हैं। लोग अपने अहंकार को मिटाने के लिए कई बार इतने बड़े बड़ी गलतियां कर देते हैं कि बाद में उनको उसको सुधारने का मौका नहीं मिलता। सिर्फ पछतावा हाथ लगता है और कुछ नहीं मिलता, सिर्फ और सिर्फ पछताने के सिवाय। मैं एक कहानी सुनाता हूं। एक बार की बात है, एक राजा था। उसके साम्राज्य में उसने एक तरह की घोषणा करवाई कि कोई भी व्यक्ति यदि चाहे तो राजमहल से कोई भी सामान खरीद सकता है या कोई भी सामान बेच सकता है, मैं कुछ भी खरीदूंगा। इसके लिए वो एक आदमी डिप्यूट करता है कि वो आदमी बताएगा कि किस सामान की क्या कीमत होगी। मान लीजिए कोई कुछ बेचने के लिए आया वहां पे, तो उसको बताएगा कि उसका एक्चुअल कीमत मार्केट में क्या है, इसकी डिमांड है भी कि नहीं है, हो या ना हो हम खरीदेंगे जरूर। लोग लाइन लगाकर आ गए सामान बेचने के लिए, जो जरूरत की थी वो भी कुछ पैसे कमाने के लिए, तो कुछ वजह वजह वजहों से जो आदमी जिसको उन्होंने वहां लगाया था, जो कि सामान की कीमत बताता था बाजार मूल्य के हिसाब से, वो बहुत ही ईमानदार आदमी था। वो बिल्कुल वही कीमत देता था जो सच में उसकी मार्केट वैल्यू थी। डिमांड सप्लाई के हिसाब से वो डिसाइड करता था कि इसकी कितनी डिमांड है, कितनी सप्लाई है, उससे भी वो उसका रेट तय करता था। ऐसा करने से लोग उससे बहुत खुश रहते थे। सही चीज की सही कीमत, खराब चीज की खराब कीमत। मगर यह बात राजा को पसंद नहीं आ रही थी। राजा को लगा ये क्या बात है, मुंह बोली कीमत दे रहा है लोगों को, मेरा तो खजाना ही खाली हो जाएगा ऐसे। इस सामान का वो चाहता तो कुछ राजमहल के लिए प्रॉफिट के लिए छोड़ सकता था उन पैसों को, मगर इसको जो जी में आता है वो रेट बता देता है। होना क्या था, राजा ने उस व्यक्ति को बदल दिया, एक ऐसे व्यक्ति को ले आए जो राजा का बहुत बड़ा चापलूस था। प्रजा की ना सोच के राजा का भला सोचता था, राजमहल का भला सोचता था। उसको उस जगह पे खड़ा कर दिया गया। जनता में त्राहिमाम त्राहिमाम फैल गया। जो भी सामान लेने आए, बेचने आए, बेचता था तो बहुत महंगा, खरीदता था तो बहुत ही सस्ता, मिट्टी के रेट में भी नहीं देता था। एक बार एक ऐसा व्यापारी आया जो दस घोड़े लेके आया। उसने उसकी कीमत पांच मुट्ठी चावल भर लगाई। राजा बहुत खुश हुआ। उसने कहा वाह, उसने कहा महाराज ये क्या कीमत मिली है मुझे अपने सामान की, ये क्या बात हुई। राजा ने कहा जो इसने डिसाइड कर दिया, जो ये बोलता है मैं वही मानता हूं, मैं किसी की कोई बात ना सुनता हूं ना मानूंगा। पांच मुट्ठी चावल लेकर चला जाता है।
बहुत दुखी होता है। पता चल लगाता है कि इसके पहले जो आदमी उस पोजीशन में बैठा था, जिसकी बहुत ज्यादा मान थी, सम्मान था, लोग जिसकी इज्जत करते थे, वो कहाँ है। उसको ढूंढा उसने, उसके पास गया, सारी बात बताई कि भाई ऐसा ऐसा हो गया है मेरे साथ। उसने कहा घबराओ मत, एक सॉल्यूशन बताता हूं, कल ऐसा करो तुम्हें सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम्हारे साथ। बाजार जाओ, बहुत अच्छे से अच्छा कीमती तोहफा खरीदो उस नए रेट तय करने वाले के लिए, हीरे जवाहरात से भर दो उसका घर, फिर देखो मैजिक तुम। उसने कहा नुकसान ना हो जाए, बहुत बड़ा नुकसान करके आया हूं दस घोड़ों का। उसने कहा यकीन मानो नुकसान नहीं होगा। वो हीरे जवाहरात खूब सारा गिफ्ट खरीद के उसके पास जाता है, बोलता है भाई मैं तुम्हें आज, मैं बहुत खुश हूं, कल तुमने मेरे घोड़े का जो कीमत लगाई, मैं तुम्हें पुरस्कृत करना चाहता हूं, कुछ गिफ्ट देना चाहता हूं, इसको तुम मेरा सम्मान समझना, मैं कोई रिश्वत नहीं दे रहा हूं, मुझे इसके बदले कुछ भी नहीं चाहिए। वो बहुत खुश होता है, उसका पूरा घर वो हीरे जवाहरात से भर देता है। होना क्या था, अगले दिनों कहते राजमहल फिर पहुंचता है वही व्यापारी, वो पांच मुट्ठी चावल लेकर के राजा के सामने उस चावल को रखता है, कहता है महाराज इसकी कीमत लगाइए। राजा कहता है मैं कीमत नहीं तय करता, ये व्यक्ति तय करेगा जो इसको मैंने डिप्यूट किया है इस काम के लिए, जिसको मैंने रखा है इस काम के लिए। वो आता है, चावल को देखता है, कहता है तो वही चावल है जो हमने उस घोड़े के बदले दिया था, तो राजमहल से निकला हुआ चावल है, इसकी तो कोई कीमत ही नहीं हो सकती महाराज, पूरा साम्राज्य दे दोगे तो भी कम पड़ जाएगा, पूरा राजपाट धन दौलत सब दे दो इसको, फिर भी इस चावल की कीमत नहीं दे पाओगे। राजा चौंक गया यह जवाब सुन करके, और जो उसने तय कर रखा था, जो यह बोलेगा मुझे मानना पड़ेगा इस बात की, उसने घोषणा कर रखी थी, और उसको सारा साम्राज्य दे देना पड़ा उस व्यक्ति को। छोटे छोटे फायदे बड़े बड़े नुकसान दे जाते हैं। कहानियां बहुत छोटी छोटी होती हैं, मगर अर्थ बहुत बड़े बड़े छिपा के रखती है अपने अंदर। राजा छोटी सी लोभ के लिए, छोटे से लोभ के लिए उस व्यक्ति को बदल दिया जो उसका भला, साम्राज्य का भला, प्रशासन का भला, देश का भला चाहता था। ऐसे व्यक्ति को खड़ा कर दिया जो सिर्फ और सिर्फ अपना भला चाहता था। राजा को तो बुद्धू बना रहा था इस तरह की बातें बना के कि राजा खुश होगा तो मुझे पुरस्कृत करेगा, मगर राजा से ज्यादा बड़ा पुरस्कार देने वाला कोई मिल गया तो उसने उसकी उसको राजा एक तरह से बना डाला। हम लोग भी अपने आसपास इस तरह के मूर्खों को बैठाए रखते हैं, बेवकूफ लोगों को अपने आसपास जगह देते हैं, बस किस लिए? छोटे छोटे तारीफ के लिए कि हमारे तारीफ के पुल बांधेगा, हमारे बारे में अच्छा बोलेगा। कटु बोलने वालों से हम दूर रहते हैं। कटु जो आपके लिए बोल रहा है, जो कड़वा बोल रहा है, जो गलत बोल रहा है, वो आपका भला चाहता है।
जो आदमी आपका अच्छा चाह रहा होगा ना, कभी भी आपके लिए बुरा तो बोलेगा ही नहीं, बुरा अच्छा तो बोलेगा ही नहीं, बुरा ही बोलेगा, क्योंकि वो आपके अंदर बेटरमेंट चाहता है, बेस्ट चाहता है आपसे। आप में रोज वो कमी इसलिए निकाल रहा होता है क्योंकि आपसे वो ज्यादा एक्सपेक्ट कर रहा होता है। अगर उसने जिस दिन आपकी तारीफ करनी शुरू कर दी, एक बहुत फेमस लाइन है किसी की, किसी की बर्बादी देखनी है तो उसकी तारीफ शुरू कर दो उसी के मुंह पर। तो जो लोग आपके आसपास हैं, जो आपकी तारीफ के पुल बांधते हैं, आपकी हर चीज़ की तारीफ करते हैं, आपके लिए हर जगह से आपको प्रॉफिट दिलवाने की कोशिश में लगे रहते हैं, चाहते हैं कि आपका मुनाफा हो, दूसरे का भले ही नुकसान हो जाए मगर आपका फायदा हो, वो हो ना हो, दूरदृष्टि में अगर आप देखेंगे, फ्यूचरिस्टिक अप्रोच रखेंगे, तो वो आपका बर्बादी देख रहे होते हैं, आपका नुकसान चाह रहे होते हैं। उनको सिर्फ और सिर्फ आप अपना भला दिख रहा होता है। आप यदि बिजनेस में होंगे, आपके आसपास ऐसे लोग जरूर होंगे जो आपकी चापलूसी करते होंगे, आपके हाँ में हाँ मिलाते होंगे, आप कुछ गलत भी करते होंगे तो भी कहते होंगे ठीक है कोई बात नहीं। मगर कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो आपके मुंह पर यह बोलने की हिम्मत रखते होंगे कि यह डिसीजन आपका गलत है, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए था, ये ऐसा होना चाहिए था, ऐसा नहीं होना चाहिए था। होंगे ऐसे लोग, बिल्कुल होंगे। कहते हैं कि अगर हम मुझे किसी ने मेरी बहुत सारी कमियां गिना दी, मुझे बहुत बुरा भला बोल दिया, तो हम कैसे रिएक्ट करें? मैं तो सिर्फ एक बात बोलता हूं, ह्यूमन हैं हम लोग, हम सभी इंसान के अंदर एक तरह की प्रतिक्रिया निकलती है। कोई हमारे लिए अच्छा बोलता है तो हमारे हार्मोन्स इस तरह से डेवलप होते हैं कि हम अच्छा महसूस होता है, कोई बुरा बोलता है तो खराब लगता है। मगर यदि तीन तरह के लोग होते हैं पृथ्वी पर, एक आपके वो लोग जो आपका भला चाहते हैं, दूसरा जो आपके कोलिग्स होते हैं, और तीसरे वो लोग जो आपकी बर्बादी चाहते हैं। जो आपके अपने होते हैं वो आप में हमेशा सुधार की उम्मीद रखते हैं, आपसे सुधार चाहते हैं। आपके कुलीग होते हैं ना तो उनको ज़्यादा फर्क पड़ता है, ना ही ज़्यादा वो आप में सुधार चाहते हैं, मिक्स मिक्स सा रिस्पॉन्स करते हैं। तीसरे वो लोग होते हैं जो सिर्फ आपकी तारीफ करते हैं और आपका बुरा ही चाहते हैं, दूसरे को फायदा उसको नुकसान, इसका फायदा उसका नुकसान करते रहते हैं, इधर का उधर करते हैं। ऐसे लोगों से दूर रहिए, ऐसे लोगों की संगति में मत रहिए। संगत से ही सब कुछ होता है। संगत अगर अच्छी रखेंगे, अच्छे लोगों के आसपास रहेंगे, अच्छे लोगों से मिलेंगे, अच्छे लोगों की अगर आपने एक ऐसा ग्रुप बना रखा है तो आप भी आगे बढ़ेंगे। अच्छे और बुरे को पहचानना आपके हाथ में है। अगर आप पहचान सकते हैं तो आपको सक्सेस से कोई दूर नहीं ले जा सकता। चलिए मिलता हूं बहुत ही जल्दी नए वीडियो नए एनर्जी के साथ। Have a great day.